चलिए इस वीडियो में जानते हैं विटामिन B1 के बारे में। विटामिन B1 यानी कि thiamine. सबसे पहले विटामिन B1 को thiamine भी कहते हैं, ये बात जाननी बेहद ज़रूरी है। Vitamin B1 एक वाटर सोलुबल विटामिन है, इसका मतलब ये पानी में घुलनशील होता है। दोस्तों विटामिन दो प्रकार के होते हैं घुलनशीलता के आधार पे। सबसे पहला जो है वो है फैट सोलुबल विटामिन और दूसरा जो है water soluble vitamin. Guys fat soluble vitamin का मतलब वसा में घुलनशील विटामिन और वाटर सोलुबल विटामिन का मतलब पानी में घुलनशील vitamin. Fat soluble vitamin A, D, E, K हैं और जो हमारे वाटर सोलुबल विटामिन हैं वो बी और सी हैं। दोस्तों ये थी बेसिक सी जानकारी। अब हम वापस से लौटते हैं विटामिन B1 के बारे में। हम क्योंकि हमें इस वीडियो में जानना है विटामिन B1 के बारे में, तो हम उसी पर बात करेंगे। दोस्तों बी विटामिन के अंतर्गत आठ अलग किस्म के विटामिन मौजूद होते हैं। ये रहा आपके सामने आठ बी विटामिन का लिस्ट। तो हमें अपने मुद्दे से नहीं भटकना है, तो आज हमें सिर्फ विटामिन B1 के बारे में विस्तार से जानना है। दोस्तों हमने जाना विटामिन B1 को thiamine भी कहते हैं। Vitamin B1 एक वाटर सोलुबल विटामिन है। एक बात और बताना चाहूँगा, मनुष्य शरीर को लगातार विटामिन B1 हर दिन लेते रहना चाहिए क्योंकि ये बॉडी में स्टोर नहीं होता है। इसको रोज लेना जरूरी है डाइट से। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि अगर मान लीजिए हम इसे बहुत ज़्यादा मात्रा में हर रोज़ लेते हैं तो ये विटामिन हमारे शरीर में स्टोर नहीं होता है, तो इसीलिए जितना बॉडी को ज़रूरी होता है उतना बॉडी ले लेता है और बाकी बचा हुआ विटामिन B1 पेशाब के रास्ते निकल जाता है। तभी इसे रोज़ ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि ज़रूरत के हिसाब से हर रोज़ लेना ज़रूरी है। सबसे पहले आइए बात करते हैं vitamin B one deficiency symptoms के बारे में। गाइस इसका मतलब ये हुआ कि विटामिन B1 की अगर हमारे शरीर में कमी हो जाए तो क्या-क्या प्रॉब्लम्स देखी जाती है। तो दोस्तों जो सबसे पहला हमारा सिम्टम है वो है बेरी बेरी डिजीज का लगना। गाइस अगर हमारे शरीर में विटामिन B1 यानी कि thiamine की कमी हो जाए तो हमें बेरी बेरी डिजीज लग सकता है। Beri beri disease cardiovascular system और नर्वस सिस्टम को असर पहुंचाता है। इसके बारे में मैं कभी अलग से डिटेल में वीडियो बनाऊंगा। चलिए अगले सिम्टम्स को देखते हैं। तो जो हमारा दूसरा सिम्टम है वो है वेट लॉस, यानी कि अगर हमारे शरीर में विटामिन B1 की कमी हो जाए तो हमें वेट लॉस का शिकार भी होना पड़ सकता है।
तीसरा नंबर सिम्टम है एनोरेक्सिया। एनोरेक्सिया का मतलब भूख ना लगना, लॉस ऑफ एपिटीट जिसको कहते हैं इंग्लिश में।
चौथा नंबर सिम्टम है मेंटल प्रॉब्लम्स। मेंटल प्रॉब्लम्स का मतलब दिमागी समस्या, उदाहरण के लिए कंफ्यूजन होना, कभी-कभी तो थोड़े समय के लिए भूलना। पांचवा नंबर सिम्टम है मसल्स में बिकम वीक, इसका मतलब मांसपेशियों का कमजोर होना। तो ये थी विटामिन B1 के अंतर्गत कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां। आशा है कि आप सबको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। धन्यवाद।